हेलो बच्चों, आज हम परिवहन के साधन के बारे में पढ़ेंगे, जिनकी साहिता से हम यहां से वहां तक जा सकते हैं, वीडियो को आखरी तक अवश्य देखें, वीडियो के अंत में अभ्यास के लिए वरक्शिट दी गई है, जिससे आपको पता चल जाएगा कि इस वीड परिवहन के साधन का क्या अर्थ है? परिवहन मनुश्यों, जानवरों और वस्त्वों का एक स्थान से दूसरे स्थान तक आवागमन है, परिवहन के साधनों में शामिल है वायू, भूमी, सडक और रेल, जल वायू परिवहन, वायू परिवहन में लोगों या माल का आवागमन एक स्थान से दूसरे स्थान पर आकाश द्वारा किया जाता है गर्म हवा का गुबारा गर्म हवा के गुबारे में पईये नहीं होते हैं, यह आकाश में उड़ता है, इसे मनुष्य द्वारा उड़ाया जाता है, यह गर्म हवा की मदद से उड़ता है हवाई जहाज एक हवाई जहाज में चार से अधिक पईये होते हैं, यह आकाश में उड़ता है, इसे मनुष्य द्वारा उड़ाया जाता है, यह एक विशेश परकार के तेल की सायता से उड़ता है हेलिकॉप्टर हेलिकॉप्टर में पईये नहीं होते हैं, इसकी जगें स्केट्स होते हैं, यह आकाश में उड़ता है, इसे मनुष्य द्वारा उड़ाया जाता है, यह एक विशेश परकार के तेल की सायता से उड़ता है रॉकेट में पईये नहीं होते हैं, यह अंत्रिक्ष में उड़ता है, यह मनुष्य द्वारा नियंत्रित किया जाता है भूमी परिवेहन भूमी परिवेहन लोगों, चानगरू या वस्तुओं का एक स्थान से दूसरे स्थान पर भूमी पर आवागमन है साइकल एक साइकल में दो पहिये होते हैं, इसे मनुष्य द्वारा चलाया जाता है स्कूटर स्कूटर में दो पहिये होते हैं, इसे मनुष्य द्वारा चलाया जाता है, यह पेट्रोल से चलता है Motorcycle Motorcycle में दो पहिये होते हैं इसे मनुष्य द्वारा चलाया जाता है यह पेट्रोल से चलती है Rikshah एक rikshah में तीन पहिये होते हैं इसे मनुष्य द्वारा खीचा जाता है आटो रikshah एक आटो रikshah में तीन पहिये होते हैं इसे मनुष्य द्वारा चलाया जाता है यह CNG पर चलता है CNG एक प्रकार की गैस है तीपहिया साइकिल इस तरह की साइकिल में तीन पहिये होते हैं इसे मनुष्य द्वारा चलाया जाता है यह हाथ से या बैटरी द्वारा संचालित होती है यह विकलांग व्यक्ती के लिए बहुत मददगार है बस एक बस में चार से अधिक पहिये होते हैं इसे मनुष्य द्वारा चलाया जाता है यह डीजल द्वारा चलती है ट्रक एक ट्रक में चार से अधिक पहिये होते हैं इसे मनुष्य द्वारा चलाया जाता है यह डीजल द्वारा चलता है ट्रैक्टर एक ट्रैक्टर में चार बड़े पहिये होते हैं इसे मनुष्य द्वारा चलाया जाता है यह तेल से चलता है कार एक कार में चार पहिये होते हैं इसे मनुष्य द्वारा चलाया जाता है यहें पेट्रोल, डीजल और सी अन्जी द्वारा चलती है अग्नी शमन ट्रक, एक अग्नी शमन ट्रक में चार से अधिक पहिये होते हैं इसे मनुष्य द्वारा चलाया जाता है यहें डीजल द्वारा चलता है पोलिस कार, एक पोलिस कार में चार पहिये होते हैं इसे मनुष्य द्वारा चलाया जाता है यहें बिजली से चलती है एम्बुलेंस, एक एम्बुलेंस में चार पहिये होते हैं इसे मनुष्य द्वारा चलाया जाता है यहें डीजल द्वारा चलती है पोस्टल वैन, एक पोस्टल वैन में चार पहिये होते हैं, इसे मनुष्य द्वारा चलाया जाता है, यह है डीजल द्वारा चलती है स्कूल बस, एक स्कूल बस में चार से अधिक पहिये होते हैं, इसे मनुष्य द्वारा चलाया जाता है, यह है डीजल द्वारा चलती है तेल ट्रक, एक तेल ट्रक में चार से अधिक पहिये होते हैं, इसे मनुष्य द्वारा चलाया जाता है, यह है डीजल द्वारा चलता है कंक्रीट मिक्सर ट्रक, एक कंक्रीट मिक्सर ट्रक में चार से अधिक पहिये होते हैं, इसे मनुष्य द्वारा चलाया जाता है, यह है C&G द्वारा चलता है ठेला, एक ठेले में चार पहिये होते हैं, यह है लकड़ी से बनाया जाता है, इसे मनुष्य द्वारा खीचा जाता है रेल गाड़ी, एक रेल गाड़ी में चार से अधिक पहिये होते हैं, यह है ट्रेक पर चलती है, इसे मनुष्य द्वारा चलाया जाता है, यह है डीजल या बिजलीस द्वारा चलती है मेट्रो ट्रेन, एक मेट्रो ट्रेन में चार से अधिक पहिये होते हैं, यह है ट्रेक पर चलती है, इसे मनुष्य द्वारा चलाया जाता है, यह है बिजलीस द्वारा चलती है बैल गाड़ी, एक बैल गाड़ी में दो पहिये होते हैं, इससे जानवरो द्वारा खीचा जाता है, यह है प्रचीन समय का परिवेहन का साधन है, आजकल इसका उपरयोग गाउं में लोग सामान धोने के लिए करते हैं उट की गाड़ी, उट की गाड़ी में चार पहिये होते हैं, इससे जानवरो द्वारा खीचा जाता है, यह है प्रचीन समय का परिवेहन का साधन है, आजकल इसका प्रयोग गाउं में लोग सामान धोने के लिए करते हैं गोड़ा गाड़ी, एक गोड़ा गाड़ी में चार पहिये होते हैं, इससे जानवरो द्वारा खीचा जाता है, यह है प्रचीन समय का परिवेहन का साधन है, आजकल इसका प्रयोग गाउं में लोग सामान धोने के लिए करते हैं जल परिवेहन एक समुंद्र, महासागर, जीन, नहर या नदी आधी पर एक स्थान से दूसरे स्थान पर लोगों या वस्तुओं का आवागमन है नाव, नाव में पहिये नहीं होते हैं, यह लकडी की बनी होती है, इसे मनुष्य द्वारा पानी के उपर चलाया जाता है पंडुबी, पंडुबी में पहिये नहीं होते हैं, इसे मनुष्य द्वारा पानी के नीचे चलाया जाता है जहाज, जहाज में पईये नहीं होते हैं, इसे मनोश्य द्वारा पानी पर चलाया जाता है पच्चों, अब आपकी बारी विक्स्थान भरो कार में डैश पईये होते हैं ट्रक डैश पर चलता है हवाई जहाज डैश में उड़ता है जहाज में डैश पईये होते हैं बस डैश से चलती है रेल गारी डैश पर चलती है आटो रिक्षा में डैश पईये होते हैं साइकल में डैश पईये होते हैं मेट्रो ट्रेन डैश पर चलती है हेलिकॉप्टर को उड़ाने के लिए डैश की आवशक्ता पड़ती है निम लिखित के लिए एक शब लिखो रेल गारी में कितने पईये होते हैं रिक्षा में कितने पईये होते हैं बस कौन चलाता है बैल गारी कौन खीचता है ट्रक में कितने पईये होते हैं हेलिकॉप्टर में कितने पईये होते हैं नीचे दिये चित्र में कुछ वहनों के नाम लिखे हैं तुम्हें हर वाहन को एक तरफ उसके पईये की संख्या से जोड़ना है दूसरी तरफ उसी वाहन को वह जिससे चलता है उससे जोड़ना है बच्चों उत्तर की जांच करो एक स्थान भरो कार में चार पईये होते हैं प्रफ डीजल से चलता है हवाई जहाज आकाश में उड़ता है जहाज में पईये नहीं होते हैं बस डीजल से चलती है रेल गाड़ी ट्रेक पर चलती है ओटो रिक्षा में तीन पईये होते हैं साइकल में दो पईये होते हैं मेट्रो ट्रेन ट्रेक पर चलती है हलिकोप्टर को उडाने के लिए विशेश परकार के तेल की आवश्यक्ता पड़ती है निमलिखित के लिए एक शब लिखें तेलगारी में कितने पहिये होते हैं? चार से अधि दिक्षा में कितने पहिये होते हैं? तीन बस कोन चलाता है? मनुश्य बैल गारी कौन खीषता है? जानवर ट्रक में कितने पहिये होते हैं? चार से अधी हेलिकॉप्टर में कितने पहिये होते हैं? कोई पहिया नहीं होता नीचे दे चित्र में कुछ वहनों के नाम लिखे हैं तुमें हर वाहन को एक तरफ उसके पहिये की संख्या से जोड़ना है, दूसरी तरफ उसी वाहन को वह जिससे चलता है उससे जोड़ना है पहली है बस, बस में चार से अधिक पहियों की संख्या, डीजल से चलती है, बैल गारी, दो पहिये, जानवर चलाते हैं खेला चार पहिए मनुष्य चलाते हैं स्कूटर दो पहिए पैक्ट्रोल रिक्षा तीन पहिए मनुष्य चलाते हैं कार चार पहिए पैक्ट्रोल डीजल गैस मेट्रो ट्रेन चार से अधिक पहिए बिजली ट्रेन चार से अधिक पहिए डीजल बिजली नाव कोई पहिए नहीं मनुष्य चलाते हैं ट्रक चार से अधिक डीजल साइक्ल दो पहिए मनुष्य चलाते हैं मोटर साइक्ल दो पहिए पैट्रोल